एक मैंने खबर आपके साथ शेयर की थी कुछ अर्सा पहले कि ऑस्ट्रेलिया की विक्टोरिया जो स्टेट है, मेलबर्न की जो स्टेट है, जहां पे मैं रहता हूं, उस स्टेट में वो स्टेट दुनिया की पहली स्टेट बन गई है, पहली रियासत बन गई है, जहां पे गे कन्वर्जन थेरेपी को आउटलॉ कर दिया गया। अब गे कन्वर्जन थेरेपी क्या है? गे कन्वर्जन, वो कानून आज पास हुआ है। वो गे कन्वर्जन थेरेपी क्या है? वो थेरेपी ये है कि जो आपको पता है गेज, मैंने अक्सर आपको बताया कि नेचुरली गे होता है कोई, अगर कोई गे, वो ये नहीं होता कि उसको, यानी वो आज वो स्ट्रेट है, यानी मेरी तरह का बंदा कोई अगर आज वो स्ट्रेट है, उसको लड़कियां पसंद है, एक दिन उसने ब्रैड पिट को देखा या ऋतिक रोशन को देखा, उसने कहा यार माल बड़ा जबरदस्त, ब्रैड पिट या ऋतिक रोशन, हाँ, वो उसके साथ डिंग डोंग करने लग जाए। ऐसे नहीं होता। या तो आप गे हैं तभी ये काम होगा, अगर आप स्ट्रेट हैं तो चाहे ऋतिक रोशन हो, चाहे ब्रैड पिट हो या कोई भी हो, आपकी नीयत खराब नहीं होगी क्योंकि आप गे हो ही नहीं। तो जो गे होते हैं उनको फैमिली वाले, क्योंकि वो बेचारे मजहबी लोग होते हैं, कल उनकी बंद होती है, वो इतने ओपन माइंडेड नहीं होते, उन्हें पता नहीं कि नेचुरल है, उनके खुदा ने खुद इनको गे बनाया, तो वो उनकी थेरेपी करते हैं, वो उनकी ब्रेन वॉशिंग करने की कोशिश करते हैं, उनको स्कूलों में भेजते हैं, पादरियों के पास भेजते हैं, इमामों के पास भेजते हैं कि नहीं नहीं ये तुम्हारे अंदर गंदी आदतें पड़ गई हैं, तुम लड़कियों, उनको लड़कियों के साथ बिठाते हैं, कहते हैं डिंग डोंग करो लड़कियों के साथ, वो बेचारे उनकी नई तलवार खड़ी होती वगैरह। सो you know, क्योंकि वो गे हैं, वो हैं ही गे, आप कुछ नहीं कर सकते उनके साथ। तो इसको कहते हैं गे कन्वर्जन थेरेपी। तो वो जो बेचारा गे होता है वो बड़ा ट्रॉमा से गुजरता है, सत्रह सोलह सोलह सत्रह साल की उम्र, पंद्रह सोलह साल की उम्र तक पता चल जाता है उसे कि भाई मुझे ब्रैड पिट पसंद आ रहा है, मुझे रियाना या ऐश्वर्या राय वगैरह मुझे पसंद नहीं आ रही। तो उसको प्रेशर करते हैं, उसको कहते हैं गे कन्वर्जन। तो ये ऑस्ट्रेलिया की वाहिद रियासत है विक्टोरिया जिसने इसको बैन कर दिया गे कन्वर्जन थेरेपी को। और इसके ऊपर अब जेलें होंगी, भारी भारी जुर्माने होंगे उन लोगों को जो इसके इसकी खिलाफ वर्जी करेंगे, चाहे वो पादरी हो चाहे वो इमाम हो। मजे की बात यह कि ऑस्ट्रेलिया की लिबरल पार्टी जो है, जो कि लिबरल नहीं है, कंजर्वेटिव है, उनका नाम, पार्टी का नाम लिबरल है, तो उस वक्त वो लिबरल होती थी जब वो पार्टी बनी थी, लेकिन अब वो कंजर्वेटिव बन चुकी है, अब उनके ख्यालात कंजर्वेटिव हो चुके हैं। तो उन्होंने बड़ी अपोजिशन की, लेकिन इस स्टेट में लेबर पार्टी की हुकूमत है। लेबर जो है हमारी डेमोक्रेट पार्टी है एक तरीके की, जो बड़ी लिब, जो लिबरल किस्म की पार्टी है, कंजर्वेटिव का ऑपोजिट। तो उन्होंने ये का, कानून बड़ी ओवरवेलमिंग मेजोरिटी के साथ पास कर लिया, क्योंकि बहुत सारी जो पार्टियां थी उनको सपोर्ट हासिल थी, जो छोटी छोटी पार्टियां थी, जैसे animal justice party, reason party, Fiona Patten की है, Samantha Ratnam of the Greens Greens तो बहुत ही फार लेफ्ट है। तो इन्होंने इसको अप्रूव किया और ये बिल जो है ये एक्ट बन गया पार्लियामेंट में, अब पास हो गया। तो आज के बाद कोई पादरी किसी गे बच्चे को कहेगा ना कि तुम तुम्हें गंदी आदतें पड़ी हुई हैं, ठीक हो जाओ, ये तुम्हारा इस लड़की के साथ चक्कर चलाते हैं, उनको फिर जबरदस्ती, तो ये अब नहीं होगा। अब अगर जो ये काम करेगा उसको सजाएं मिलेंगी। आपको मैंने दो तीन हफ्ते, मेरा ख्याल दिसंबर में मैंने आपके साथ ये एक शेयर की थी न्यूज स्टोरी कि एक एक खत लिखा बोर्ड ऑफ इमाम्स ऑफ विक्टोरिया ने, उनको मैंने रीट्वीट करके उनको मैंने छेड़ा छुड़ा भी, और आज भी छेड़ा है मैंने उन्हें। <laughs> तो इन्होंने इन्होंने अंदर से खत लिखा है, इन्होंने कहा कि ये बिल आ रहा है, इससे हम वो नहीं कर सकेंगे, हम अपने बच्चों को नसीहा नहीं कर सकेंगे। लिखा है ना नसीहा, द बिल क्रिमिनलाइजेस एडवाइस नसीहा to to same sex attracted Muslim on blah blah blah. तो ये इस पे इनको बेचारों को बड़ी तकलीफ थी, कह रहे थे यार अब तो हम अपने बच्चे, हमारा अगर इमाम साहब का बच्चा गे निकला है तो वो उसको ये भी नहीं कह सकेंगे बेटा तुम्हें गंदी आदत पड़ गई है, ये पीछे वाला काम है, ये काम ठीक नहीं है। तो अगर बच्चे ने जाकर पुलिस को शिकायत लगा दी कि मेरा बाप जो इमाम है वो मुझे नसीहा कर रहा है, मेरी जबरदस्ती मामे की बेटी से शादी करने लगा है, तो इमाम जो है वो रगड़ा जाएगा। <laughs> और फिर इमाम जो है फिर वो जेल में अगर जाएगा तो वहां पे तो आपको पता है <laughs> वहां पे स्ट्रेट लोग भी गे बन जाते हैं। <laughs> तो, तो इमामों को बेचारों को डर लग गया अपनी नशिस्तों का। सो you know सो ये um, बड़ी मजे की खबर आई है, I am very happy. इसके ऊपर मैंने भी ट्वीट भी किया। ज़ाहिर बात है जो क्रिश्चियन लोग हैं उनको भी बड़ी तकलीफ होनी है, क्योंकि ज़ाहिर बात है तो क्रिश्चियंस को भी ये चीज़ पसंद नहीं है। ये आपके साथ जो मैंने शेयर की है, तो anyhow that's very good, इस पे बड़ा मजा आया। मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे Paypal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।